लोकसभा चुनाव 2024 के लिए बस्तर से 12 नामांकन पत्र दाखिल किए गए थे, लेकिन उनमें से 11 ही विधिमान्य पाए गए हैं, यानी कि एक नामांकन पत्र रद्द कर दिया गया है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी रीना बाबा साहेब कंगाले ने बताया कि बस्तर लोकसभा क्षेत्र में कुल 12 अभ्यर्थियों ने नामांकन पत्र जमा किए थे। नामांकन पत्रों की समीक्षा के उपरांत बस्तर लोकसभा क्षेत्र में निर्वाचन के लिए अब 11 अभ्यर्थी शेष हैं। पहले चरण के लिए नाम वापसी की आखिरी तारीख 30 मार्च 2024 है। बस्तर लोकसभा क्षेत्र में 19 अप्रैल 2024 को मतदान होंगे। निर्वाचन आयोग से मिली जानकारी के अनुसार भारतीय साक्षर पार्टी से बस्तर के चुनावी मैदान में उतरे राजाराम नाग का नामांकन रद्द कर दिया गया है। हालांकि अभी ये बात सामने नहीं आई है कि राजाराम नाग का नामांकन क्यों रद्द किया गया है। वहीं राजाराम नाग का नामांकन रद्द होने के बाद बस्तर के चुनावी मैदान में अब सिर्फ 11 उम्मीदवार हैं। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी रीना कंगाले ने बताया कि लोकसभा निर्वाचन अंतर्गत दूसरे चरण के लिए आज अधिसूचना जारी होने के साथ ही नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। दूसरे चरण के अंतर्गत महासमुंद, कांकेर और राजनांदगांव लोकसभा क्षेत्र के लिए अभी तक किसी भी अभ्यर्थी ने अपना नामांकन पत्र दाखिल नहीं किया है। द्वितीय चरण के लिए 4 अप्रैल 2024 तक अभ्यर्थी नामांकन पत्र दाखिल कर सकते हैं। नामांकन पत्रों की समीक्षा 5 अप्रैल को होगी और 8 अप्रैल तक अभ्यर्थी अपना नाम वापस ले सकेंगे। बता दें कि 26 अप्रैल 2024 को दूसरे चरण के मतदान होने हैं। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो बस्तर से एक नामांकन पत्र रद्द कर दिया गया है। इस खबर से जुड़ी हर अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे, तो बने रहिए Khabar Bebak के साथ।